नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़क्लिक का डेली राउंडअप शो। आई नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कोविड टीके की कीमतों का घोटाला, दिल्ली में शमशान घाट कब्रिस्तानों की संख्या बढ़ाने को लेकर याचिका दायर। कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में तीन लाख संतावन हजार दो सौ उनतीस नए मामले, तीन हजार चार सौ उनचास मरीजों की मौत। असम में जेल से चुनाव जीतने वाले पहले व्यक्ति बने akhil gogoi. और आखिर में हम बात करेंगे दिल्ली सरकार देगी राशन कार्ड धारकों को मुफ्त राशन, ऑटो टैक्सी चालकों को मिलेगी आर्थिक मदद। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल ने मंगलवार को कहा कि दिल्ली सरकार अगले दो महीने के लिए राष्ट्रीय राजधानी में बहत्तर लाख राशन कार्ड धारकों को मुफ्त राशन तथा autorikshaw और टैक्सी चालकों को पाँच हजार रुपए की आर्थिक सहायता देगी। आपको बता दें कि दिल्ली उच्च न्यायालय ने सोमवार को दिल्ली सरकार के मुख्य सचिव को असंगठित क्षेत्र की विभिन्न श्रेणियों के श्रमिकों समेत समाज के बेजुबान एवं हाशिए पर रहने वाले लोगों को उपयुक्त एवं पर्याप्त राहत प्रदान करने के लिए एक योजना तैयार करने का निर्देश दिया था। अब इस मामले की अगली सुनवाई 20 मई को होगी। दिल्ली सरकार ने इसके बाद ही आज यानी मंगलवार को दिल्ली की गरीब जनता के लिए कुछ राहत का ऐलान किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि इसका मतलब यह नहीं कि संक्रमण की कड़ी को तोड़ने के लिए राष्ट्रीय राजधानी में लॉकडाउन दो महीने तक लागू रहेगा। केजरीवाल ने इन राहतों का ऐलान करते हुए कहा कि हमें उन्हें उम्मीद है कि दिल्ली में हालत सुधरेंगे और लॉकडाउन की जरूरत नहीं पड़ेगी। हालाँकि अभी भी दिल्ली सरकार की इन राहतों से प्रवासी मजदूरों को समर्थन नहीं मिल पाएगा, जिनके पास राशन कार्ड नहीं है और वे टैक्सी ऑटो ड्राइवर जो किराए की गाड़ी चलाते हैं, उन्हें कोई राहत मिलती नहीं दिख रही है। देखना होगा कि अगली तारीख में दिल्ली सरकार अदालत में इनको लेकर क्या योजना पेश करती है। चार मई को दिल्ली उच्च न्यायालय ने कोविड नाइन्टीन के कारण रोज बड़ी संख्या में लोगों की मौत के कारण शहर में शमशान घाट और कब्रिस्तानों की संख्या अस्थायी तौर पर बढ़ाने का अनुरोध करने वाली जनहित याचिका पर केंद्र और दिल्ली सरकार से मंगलवार को जवाब मांगा, जबकि इससे पहले नगर निगमों ने शमशानों में लकड़ियों की कमी का मुद्दा भी उठाया था। अब नगर निगमों ने लकड़ी के वैकल्पिक व्यवस्था पर जोर देना शुरू कर दिया है। मुख्य न्यायाधीश डी एन पटेल और न्यायमूर्ति जसमीत सिंह ने की पीठ ने केंद्र, दिल्ली सरकार, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण और नगर निकाय को नोटिस जारी कर उनसे याचिका पर जवाब मांगा है। अदालत ने प्राधिकारियों को याचिकाकर्ता प्रत्युष प्रसन्न द्वारा अब उपलब्ध आंकड़ों पर विचार करते हुए अपने जवाब देने के निर्देश दिए हैं।
वकील स्निग्धा सिंह के जरिए दायर याचिका में प्रसन्न ने दावा किया, अस्पतालों में बिस्तरों और जांच किट तथा ऑक्सीजन आपूर्ति जैसे अन्य सामान की भारी कमी के कारण देश में खास तौर से राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में बड़ी संख्या में लोगों की मौत हो रही है। याचिका में कहा गया है, इसके चलते शमशान घाट और कब्रिस्तान भर गए हैं और शवों का अंतिम संस्कार करने में काफी वक्त लग रहा है। अतः शमशान घाट और कब्रिस्तानों की संख्या अस्थायी तौर पर बढ़ाने की आवश्यकता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार यानी 4 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के तीन लाख संतावन हजार दो सौ उनतीस नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में तीन हजार चार सौ उनचास मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में लगातार तीसरे दिन भी 3 लाख से ज्यादा यानी 3,20,289 मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में तैंतीस हजार चार सौ इक्यानवे मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में संक्रमण के कारण के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ दो लाख बयासी हजार आठ सौ तैंतीस हो गई है, जिनमें से दो लाख बाईस हजार चार सौ आठ मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना पीड़ित इक्यासी दशमलव नौ शून्य फीसदी यानी एक करोड़ छाछठ लाख तेरह हजार दो सौ बानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर सोलह दशमलव नौ नौ फीसदी यानी चौंतीस लाख सैंतालीस हजार एक सौ तैंतीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की पंद्रह करोड़ नवासी लाख बत्तीस हजार नौ सौ इक्कीस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से सत्रह लाख आठ हजार तीन सौ नब्बे वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। अब जबकि देश पूरे एक सदी के अपने सबसे भयानक स्वास्थ्य संकट से जूझ रहा है, कोविड टीका उत्पादकों ने इस मौके का फायदा उठाकर मुनाफाखोरी की एक मुहिम छेड़ दी है। उन्होंने मोदी सरकार की अक्षमता या मिली भगत का फायदा उठाकर ऐसा किया है। प्रभात पटनायक लिखते हैं, भारत सरकार के लिए चार विकल्प सोचे जा सकते हैं। पहला, कोविड टीके के उत्पादन का राष्ट्रीयकरण। दूसरा, इस संकट के दौर के लिए भारत बायोटेक तथा एसआईआई का सरकार अधिग्रहण। तीसरा विकल्प है एक आयोग का गठन जो उत्पादन लागतों का अध्ययन करे और सरकार से लिया जाने वाला दाम तय करे। और आखिर में प्रतिस्पर्धी बोलियों के जरिए नए टीका उत्पादनों को के लिए मैदान खोला जाए। संशोधित नागरिकता कानून यानी कि सीएए विरोधी कार्यकर्ता akhil gogoi असम में जेल से विधानसभा चुनाव जीतने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं। उन्होंने शिवसागर सीट से भाजपा की अपनी निकटतम प्रतिद्वंदी सुरभि राजकोनवारी को एक ग्यारह हजार आठ सौ पचहत्तर मतों से शिकस्त दी है। नवगठित राज रायजोर दल के संस्थापक दिसंबर 2019 से राजद्रोह के आरोप में जेल में बंद हैं। निर्दलीय के तौर पर चुनाव लड़े akhil gogoi को संतावन हजार दो सौ।
उन्नीस वोट मिले, जो चाल छियालीस दशमलव शून्य छह प्रतिशत मत है। कांग्रेस ने शुरू में तो रायजोर पर दल के प्रमुख का समर्थन किया, लेकिन बाद में शुभ्रमित्रा गोगोई को टिकट दे दिया, जो तीसरे स्थान पर रही। आरटीआई कार्यकर्ता ने राज्य के लोगों तक पहुंचने की कोशिश में जेल से कई खुले पत्र लिखे और उन समस्याओं को रेखांकित किया जिनको दुरुस्त किया जाना ज्यादा जरूरी है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।